हेलो दोस्तों दोस्तों कल एक वीडियो डाला था, उसमें हमने जो बताया है कि 45 वीडियोस का हम कोर्स यहाँ पर लॉन्च कर रहे हैं। ये बिल्कुल भी फ्री है, ये आपको यूट्यूब के ऊपर देखने को मिलेगा। डेली एक वीडियो या दो वीडियो आपको देखने को मिलेंगी। तो दोस्तों इसका ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट आपने लेना चाहिए। और ये कोर्स जो है ये मैं ड्राइंग से रिलेटेड और NATA से रिलेटेड, मतलब कि ड्राइंग के कुछ वीडियोस मैं अपलोड करने वाला हूँ, एप्टीट्यूड के भी वीडियोस अपलोड करने वाला हूँ। तो ये कोर्स का आपने ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट लेना चाहिए। तो दोस्तों ये बेनिफिट लेने के लिए आपको मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना है। तो चलो दोस्तों स्टार्ट करते हैं ELEMENTS OF DESIGN। जो फर्स्ट टॉपिक है हमारा ELEMENTS OF DESIGN, यहाँ पर क्वेश्चन बैंक मैंने निकाली है, उसमें से कुछ मैं क्वेश्चंस लेने वाला हूँ और कुछ क्वेश्चंस आपको होमवर्क के लिए देने वाला हूँ। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो दोस्तों मेरे अगर इसके पहले की वीडियो अगर देखेंगे तो ELEMENTS OF DESIGN मैंने पूरा के पूरा पढ़ाया, तो वो एक बार वीडियो पहले देख लेना है और उसके बाद अगर ये वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कौन से कौन से एलिमेंट्स यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं वीडियो और मैं आपको पहले एलिमेंट्स की कौन से कौन से एलिमेंट्स है, उसके पॉइंट कौन से कौन से वो यहाँ दिखाता हूँ। तो सामने आपके एक पिक्चर है, यहाँ पर पॉइंट देखेंगे तो नंबर वन है पॉइंट, नंबर टू है लाइन, फिर है शेप्स, फिर है फॉर्म्स, फिर कलर, फिर टेक्सचर, फिर scale and proportion, value and gradation, और लास्ट का जो टॉपिक है नंबर नाइन ये है शेप्स। तो दोस्तों यहाँ पर मैं कुछ क्वेश्चंस आपसे करवा लेने वाला हूँ और कुछ होमवर्क देने वाला हूँ। तो दोस्तों चलो स्टार्ट करते हैं वीडियो यहाँ पर। तो फर्स्ट जो है इसमें कौन से कौन से पॉइंट मैंने जो दिए हैं इसमें से कौन सा एलिमेंट्स यहाँ पर आपको दिख रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो ह्यूमन फिगर है ये काफ़ी बड़ी निकाली गई है। यहाँ मैंने जो सर्कल किया है ये आपको यहाँ समझ में आएगा कि ह्यूमन फिगर ये काफ़ी बड़ी है और जो बिल्डिंग्स है ये बहुत छोटे-छोटे बिल्डिंग्स है। तो दोस्तों ये जो है ये number seven scale and proportion ये एलिमेंट्स में ये आता है। तो नेक्स्ट हम फिगर देखेंगे। तो दोस्तों समझ में आया आपको ये बात कैसे देखनी। तो एक बार मेरा ELEMENTS OF DESIGN का पुराना जो वीडियो है, मतलब आठ दस दिन पहले जो मैंने डाला था, वो अगर आप देख लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। तो नेक्स्ट देखते हैं।
नेक्स्ट जो फिगर है ये आप यहाँ पर देख रहे हो, तो इसमें एक हाथ दिखाया गया है और वो हाथ में एक एरोप्लेन है। और नीचे अगर देखेंगे तो यहाँ पर देखो ये एरोप्लेन है, ये बड़ा सा हाथ है और नीचे फिर से बिल्डिंग दिखाए गए हैं। तो ये कौन से ELEMENTS में आता है? तो ये पॉइंट में आता है क्या? नहीं। लाइन में आता है क्या? तो नहीं। तो ये आपको ऐसा देखना है। तो यहाँ पर स्केल एंड प्रोपोर्शन, फिर से वही यहाँ ELEMENTS आ गया स्केल एंड प्रोपोर्शन, क्योंकि यहाँ हाथ बहुत बड़ा है और एरोप्लेन बहुत छोटा है। तो ऐसा कोई भी पिक्चर आपको दिखता है तो ये स्केल एंड प्रोपोर्शन में आएगा। तो दोस्तों ये भी आपको समझ में आया होगा जो पिक्चर मैंने दिखाया। नेक्स्ट पिक्चर हम देखते हैं। ये थोड़ा सा अलग टाइप का पिक्चर है, आप देख रहे होंगे। इसमें जो 9 ELEMENTS है, इसमें से कौन सा यहाँ पर ELEMENTS हमें चूज करना है। तो दोस्तों यहाँ पर अगर देखेंगे तो सामने रिवर है, कुछ ट्रीज है, उसके पीछे हिल्स है और लास्ट में क्लाउड है, स्काई है। तो सबसे पहले तो ये एक कलर में है, तो यहाँ पर आपको दिख रहा है कि ब्लू कलर के अलग-अलग टोन्स यहाँ पर लिए हैं। तो ये आएगा नंबर 8 वैल्यू एंड ग्रेडेशन, क्योंकि ये एक ही टोन में बनाए गए हैं, मतलब एक डार्क कलर लिया है ब्लू का, उसमें डार्क डार्क करते गए और लाइट भी करते गए। तो इस टाइप में जो भी दिखता है ये वैल्यू और ग्रेडेशन में आपको देखने को मिलेगा। और नेक्स्ट जो है ये जो हिल बना है उसके पीछे का पार्ट जो है ये स्पेस है, ये खाली जगह है, क्योंकि यहाँ पर ये स्काई और क्लाउड आपको देख, देखने को मिलेंगे, तो ये स्पेस में आएगा। तो यहाँ पर हमें दो ELEMENTS देखने को मिले, एक है वैल्यू एंड ग्रेडेशन और दूसरा है स्पेस। तो दोस्तों इस टाइप के अगर आपको कोई भी फोटोग्राफ मिलते हैं तो ये ध्यान देना है। तो चलो नेक्स्ट देखते हैं हम। थर्ड जो है, फोर्थ, सॉरी फोर्थ नंबर का जो टॉपिक है, यहाँ पर भी आपको जैसा पिछला देखा था ब्लू कलर का, तो यहाँ पर आपको ब्राउन कलर का दिख रहा है। तो दोस्तों ये भी value and gradation, value and gradation और जो स्काई दिख रहा है पीछे क्लाउड और स्काई, तो ये स्पेस में आएगा। तो सेम दोनों भी पिक्चर थे, इसलिए मैंने यहाँ पर ज़्यादा डिटेल आपको बात नहीं की। तो दोस्तों ये इस तरह अगर आप देखते जाएंगे तो आपको ये समझ में आएगा कि ELEMENTS OF DESIGN में जो पिक्चर दिए गए इसमें से एलिमेंट्स कैसे पहचानने हैं। तो नेक्स्ट देखते हैं हम। तो यहाँ पर हमें देखने को मिलता है कि ये जो सारे पिक्चर दिख रहे हैं, यहाँ पर ये जो पिक्चर दिख रहा है ये थ्री डी फॉर्म्स है, तो ये फॉर्म में आएगा क्योंकि पॉइंट नहीं है, लाइन नहीं है, शेप नहीं है, कलर नहीं है, टेक्सचर नहीं है, तो ये फॉर्म में यहाँ नंबर फोर जो है, नंबर फोर फॉर्म, तो इसमें ये आपको देखने को मिलेगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने लगभग सिक्स पिक्चर दिखाए और एक पिक्चर दिखा देता हूँ, और ये भी पिक्चर सेम जो पिछला पिक्चर है उसी टाइप में है, क्योंकि यहाँ थ्री डी फॉर्म्स हमें देखने को मिल रहे हैं, तो ये भी फॉर्म में आएगा। ये सारे के सारे ये क्यूब, क्यूबाइड, स्पीयर इस टाइप के जो दिख रहे हैं ये फॉर्म में आते हैं। तो दोस्तों इसके बाद की जो पिक्चर्स है वो मैं सिर्फ दिखाने वाला हूँ और आपको होमवर्क देने वाला हूँ। तो ये होमवर्क करने से पहले अगर आप फिर से मैं बता रहा हूँ, अगर आप मेरा वो elements of design का वीडियो देख लेंगे तो काफ़ी अच्छे से आपको ये सॉल्व करते आएगा। तो दोस्तों ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो अगर देखेंगे तो आपको इसका बेनिफिट ज़रूर मिलेगा। तो चलो दोस्तों देखते हैं नेक्स्ट पिक्चर। तो ये कौन से इसमें आने वाला है ये आपको सोचना है। नेक्स्ट ये जो पिक्चर है यहाँ पर भी आप देख सकते हैं। तो ये नाइन एलिमेंट जो लिखे इसमें से कौन सा यहाँ पर आएगा, एक या दो या तीन आ सकते हैं। तो ये भी पिक्चर आप देख रहे हैं, ये किस में आएगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैं आपको फिर से एक बार बताना चाहता हूँ, 45 वीडियोस का ये कोर्स है, डेली दो या तीन वीडियोस आएंगे और आप अगर इसको देखेंगे तो आपके NATA का जो एग्ज़ाम है उसके लिए बहुत बेनिफिशियल होने वाला है और आपको इसका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। तो चलो दोस्तों चलने से पहले फिर से एक बार मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you, thank you very much.